जब कृष्ण बड़े हुए तो अक्सर अपनी मा यसोदा से पूछते थे बाकी लोगों से उनका रंग अलग क्यों है नमस्कार ज़स्ट चो मिनिट से त्रहुल नागडा में आपका स्वागत है होली रंगों का त्योहार ही नहीं प्यार का त्योहार भी है आज इस वीडियो में हम होली में रंग लगाने की प्रथा कब शुरू हुई ये देखेंगे वो भी सिर्फ दो मिनिट तो शुरू करते हैं जब राजा कंस को पता चला कि कृष्ण जिंदा है तो उसे मारने के लिए कंस ने कई कोशिशें की उसमें से एक ये है कि कंस ने पताना नाम के असूर को कृष्ण को मारने के लिए बोला पताना ने अपने शरीर में विष्धारन करके स्तनपान के जरीए कृष्ण को मारने का सोचा कृष्ण जोकी विष्ण भगवान के आवदार थे ये जान गए थे तो कृष्ण ने स्तनपान के समय पुताना का वद्ध कर दिया इस विश्च को पीने की वज़े से कृष्ण का रंग निला हो गया जब कृष्ण बड़े हुए तो अक्सर अपनी मा यसोधा से पूछते थे बाकी लोगों से उनका रंग अलग क्यों है एक दिन कृष्ण ने ये भी पूछ लिया कि मेरे इस रंग को राधा कैसे पसंद करेगी तो यसोधा मा ने जवाब दिया कि तुम राधा को भी रंग लगा दो और तुमारे जैसा बना दो नटकट कृष्ण ने ये सही समझा और राधा और बाकी गोप्यों पर रंग लगा दिये और तब से ये होली पर रंग लगाने की प्रथा चली आ रही है इसलिए होली सिर्फ रंगों का नहीं प्यार का भी तियोहार है तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें कमेंट करें और दूसरों के साथ भी शेयर करें इस चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविजा